नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी ये थाली, जिसमें मैंने बनाया aloo ke gutke, गर्मा गर्म फूली फूली पूरी और साथ ही साथ ये ककुम्बर का रायता। ये थाली जो है ना इतनी बढ़िया लगती है ना, चाहे घर में बच्चे हो या बड़े, सभी को पसंद आए। ये ऐसी थाली है, देखिए देख कर ही ऐसे मन हो जाए खाने का। ये ऐसी पूरी वाली थाली है और ये जो मसालेदार aloo ke gutke है ना, ये तो आप खाकर ही आपको मज़ा आ जाएगा। तो सबसे पहले हम ये aloo ke gutke ही बनाएंगे। उसके लिए देखिए ओखली में आपको डाल देना एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चम्मच भरकर साबुत धनिया और यहाँ पर ना पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाल दे, दो कटी हुई इस तरह से मोटी वाली हरी मिर्ची आपको डाल दी, मोटी मोटी काट कर डाल देनी है और इन सभी को आपको देखिए इस तरह से कूटना है। आप इसे मिक्सर जार में भी कर सकते हैं, पर उसमें आपको क्या दरदरा पीसना होगा और अगर आप कूटते हैं तो इसमें भी आपको दरदरा ही कूटना है, पूरा एकदम पेस्ट नहीं बनानी है, हल्का सा दरदरा रखिएगा। देखिए इस तरह से करने के बाद हम गैस को ऑन करेंगे, एक कढ़ाई रख देंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और यहाँ पर ना दो सूखी लाल मिर्च को तोड़कर डाल दीजिए और इसे हल्का सा एक से आधी सेकेंड के लिए भून लीजिए। उसके बाद ना मैंने यहाँ पर उबले हुए आलू ले लिए थे, यानी बॉइल्ड पोटैटोज़ ले लिए थे, जिसे मैंने छील कर, ये तकरीबन मैंने पाँच से छः लिए थे, इसे छील कर मैंने इस तरह से मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया है और इसे मैंने लगभग एक से दो मिनट तक इसी तरह से भूनेंगे ताकि ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाए। देखिए एक से दो मिनट भूनने के बाद दो बारीक कटी हरी मिर्ची, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच इसके अंदर हम ऐड करेंगे धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। और जो हमने ये दरदरा कूट के रखा था ना मसाला, वो डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स करते हो लगभग इसे आपको दो से तीन मिनट तक पकाना है। और ये aloo ke gutke इतने बढ़िया लगते हैं ना, एक बार तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बार बार तो आप अपने आप ही बनाएंगे। ये चाहे नमक वाले पराठे के साथ, लच्छा पराठा, पूरी, सभी के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगता है और झटपट वाले हैं। देखिए इस तरह से एक से दो मिनट पकाने के बाद थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दीजिए और इसे आपको एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं इस तरह से मिक्स कर लिया और ये तैयार है बढ़िया से aloo ke gutke। ये बहुत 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 ही टेस्टी लगते हैं, जितनी तारीफ़ करें उतने कम है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलिए अब बना लेते हैं ककड़ी का रायता। तो उसके लिए देख सकते हैं मैंने ककड़ी ले ली, इसे अच्छे से पानी से वॉश करके इसके ऊपर का छिलका निकाल लिया और इसे हम ग्रेट कर लेंगे, यानी कि कद्दूकस कर लेंगे। देख सकते हैं इस तरह से मैंने अच्छी, अच्छे से सबको ग्रेट कर लिया। अब एक हम बाउल लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे दही। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दो कप जितनी एकदम ताज़ी घर की जमा हुई दही लीजिए, या फिर आप मार्केट की भी ले सकते हैं, पर एकदम फ्रेश लीजिएगा ताज़ी। और इसे आपको थोड़ा सा फेंट लेना है ताकि ये स्मूथ हो जाए। देखिए इस तरह से मैंने घर की ली है, घर की जमा हुई दही आप मार्केट के भी ले सकते हैं। अच्छे से इसे थोड़ा सा फेंटने के बाद ये ग्रेट किया हुआ कुकुम्बर इसके अंदर डाल दीजिए और इसे आपको अच्छे से इस तरह से मिक्स करना है। और ये इतना टेस्टी और इतना हेल्दी लगता है ना, बहुत ही अच्छा है रायता, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर, एक बारीक कटी हरी मिर्ची और थोड़े से धनिया के पत्ते। और इसे मिला लीजिए और ये तैयार है बढ़िया सा ककड़ी का रायता। और ये जो aloo ke gutke बनाए ना, उसके साथ ये इतना बढ़िया लगता है ना, बनाना भी काफ़ी आसान है, हेल्दी भी है। तो ये रायता बनकर तैयार है। चलिए गेहूँ के आटे की बहुत ही बढ़िया सी फूली फूली पूरियाँ बनाते हैं। उसके लिए यहाँ पर सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे। तो एक बाउल में हमने डाल दिया है दो से तीन कटोरी गेहूँ का आटा, इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच जितना तेल और इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा कर कर हमें पानी डालना है और आटा गूंदना है। तो ये जो आटे की फूली फूली पूरियाँ बनानी होती है ना, तो उसके लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम। अगर सख्त आटा गूंदेंगे ना तो पूरी एकदम कड़क बनेगी, अच्छी नहीं लगेगी, और नरम आटा गूंदेंगे तो पूरी बेलने में आपको तकलीफ़ आ सकती है। इसलिए ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम आटा गूंद ले। फिर थोड़ा सा तेल लगाकर इसे आपको अच्छे से फिर से इस तरह से मसल लेना है। और मसलने के बाद इसके ऊपर हम फिर से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे हम ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। इस तरह से रेस्ट देने से आपकी जो पूरियाँ वो और भी अच्छी बनेगी। यहाँ पर देखिए लगभग दस मिनट हो गए तो ढक्कन को हटा लेंगे और आटे को एक बार फिर से हम अच्छे से मसल लेंगे। और मसलने के बाद ना इसमें से हम छोटी सी लोई निकाल लेंगे। जिस हिसाब से आपको पूरी बनानी है, आप बड़ी पसंद करते हैं छोटी पसंद करते हैं, उस हिसाब से लोई निकाल लीजिए, इसे मसल लीजिए और इस तरह से चकले पर रखकर आप बेलना है। अगर ज़्यादा पूरी मोटी बेलेंगे ना तो वो कहीं ना कहीं से कच्ची लगेगी और अच्छे से फूलेगी भी नहीं। ज़्यादा पतली भी नहीं बेलनी है, इस तरह से ना ही ज़्यादा मोटी ना ही ज़्यादा पतली, मीडियम बेल ले। साइज़ आपके ऊपर है, आप बड़ी भी बेल सकते हैं और छोटी भी, मतलब पूरी जो है आप बड़ी भी बना सकते हैं छोटी भी, पर आपको बेलने का तरीका ध्यान रखना है कि ये ज़्यादा ना ही मोटी बेले ना ही ज़्यादा पतली, मीडियम आपको बेलना है। और इसके लिए जो तेल है ना वो पहले से ही आप गर्म करने रख दीजिएगा। अच्छे गर्म तेल में ही पूरी डालनी है और इसके ऊपर देखिए इस तरह से तेल डालते जाना है और आप देखेंगे धीरे धीरे जो पूरी है ना वो फूलना शुरू हो गई है। अगर आप ठंडे तेल में पूरी डाल देंगे तो पूरी बिल्कुल भी नहीं फूलेगी, या तो फिर क्या होगा ना पूरी के अंदर पूरा तेल चला जाएगा, एब्जॉर्ब कर लेगी पूरा तेल और वो पूरी अच्छी नहीं लगेगी खाने में। इसलिए एकदम अच्छे गरम तेल में पूरी को डालिए और इस तरह से ऊपर से तेल डालते जाएंगे ना तो ये देखिए फूली फूली पूरी जो है वो तल कर तैयार है। इस तरह से हम निकाल लेंगे और बची जो पूरी है इसी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। देखिए बहुत ही आसानी से हो जाएगा, बस ध्यान आपको ये रखना है कि ना ही पूरी को ज़्यादा मोटा बेले ना ही ज़्यादा पतला। और देखिए इस तरह से एक नहीं सारी की सारी पूरियाँ ऐसे ही फूली और बनकर तैयार है ये बढ़िया सी गर्मा गर्म फूली फूली आटे की पूरियाँ।
ये बढ़िया सा रायता और ये आलू के गुटके कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया है। जितना ये दिखने में बढ़िया लगता है उतना ही खाने में भी टेस्टी लगता है। देखिए अब इसे कैसे खाया जाए तो सबसे पहले देख सकते हैं मैंने एक छोटी सी कटोरी ले ली है, इसमें मैंने डाल दी आलू के गुटके और इसके ऊपर ये रायता डाल दीजिए और इसे पूरी के साथ खाएं। ऐसे ये बहुत ही बढ़िया लगता है, चाहे बच्चे हो या बड़े, ये सभी को पसंद आएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर पर और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी थाली की रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.